Himachal Pradesh के सोलन जिले का लाडो गांव जल्द ही देश दुनिया के मानचित्र पर अपनी पहचान कायम करेगा, जब यहां भगवान हनुमान की विश्व की सबसे ऊंची एक सौ छप्पन फुट की प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा। ये प्रतिमा यहां स्थित मानव भारती विश्वविद्यालय परिसर में बनकर तैयार हो गई है। मानव भारती चैरिटेबल ट्रस्ट के चेयरमैन डॉक्टर Rajkumar Rana ने बताया कि इक्कीस जून को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा इस प्रतिमा का अनावरण करने की संभावना है। उन्होंने बताया कि ट्रस्ट ने वर्ष दो हज़ार चौदह में प्रतिमा का निर्माण कार्य शुरू किया था। इसका काम मातूराम आर्ट सेंटर दिल्ली को दिया गया था। इस प्रतिमा के मूर्तिकार पद्मश्री नरेश कुमार ने बनाया है। डॉक्टर राणा ने दावा किया कि ये विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है। इसका नाम Limca book of world record में दर्ज होगा, जिसके लिए विश्वविद्यालय ने सभी संबंधित दस्तावेज तैयार कर भेज दिए हैं। प्रतिमा की ऊंचाई एक सौ छप्पन फुट तथा इसकी नींव बीस फुट है। इसका मुख इक्कीस फीट ऊंचा है। बाजू की लंबाई उन्नीस फीट और पाँच छब्बीस फीट लंबे हैं। इसे बनाने में लगभग चार साल का समय लगा है तथा लगभग दो हजार टन सरिया, सीमेंट और बाकी निर्माण सामग्री इस्तेमाल हुई है। इनमें बारिश का पानी बाहर निकालने के लिए ड्रेन पाइप भी लगे हैं। प्रतिमा को भूकंप रोधी बनाया गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.